बुद्वार को ब्रामन सवा मुरार द्वारा एक प्रई स्वारता का आयोजन एक निजी होटल में किया गया जिसमें ब्रामन सवा मुरार द्वारा आगामी कारेकरमों की जानकारी देने से पहले सभा के पूर्व अध्यक्ष गणों के द्वारा ब्रामन सवा के नवीन अध्यक्ष पंडित नरेश कटारे का स्वागत कर उनके द्वारा गठित नवीन कारेकारणी की शुपकामनाय दी होली मिलन समारों कोविड नियमों का पालन करते हुए आयोजित किया जाएगा जिसमें दंद्रववा सरकार महंत रामदास महराज जी का सानित रहेगा वही मुख्य अतीती के तौर पर पूर्व मंत्री एवं पूर्व सांसाद अनुप मिश्रा उपस्तित रहेंगे वही कारिक्रम की अध्यक्षिता ग्वालियर सांसाद विवेक सेजल कर करेंगे अभी करेंगे और करेंगे सासनी के नियमनुसार कोबट लाइन का गाड़ लाइन के साब से पूरे कायक्रम मुरार में करना चाहता हूं अभी ओली में सवारों दो तारीक को है उसमें मुकतिती अध्यस्तात विश्रसतिती सब्ली सहमती हो गई है हम उसको कोबट की गाड़नान के साब से सौ आदमी से कम की विष्टा करी है और खानी की विष्टा नहीं करी हम इसा खानी विष्टा होती थी और नी फिलाएं गुलाव के फूलों की से ओली खेलेंगे बगवान परस्राम के चड़नों में गुलाव की फूली खेली जाएगी और मुकतितीयों को गुलाव के फूल से सम्मान करेंगे उसके बाद अपने यह कुछ कागरम में लंद्ध समान होगा तंपंजी को दो तारीकों सा बगवान परस्राम मंदर आस्मनी मुनार में उसके बाद परस्राम जहनती का कागरम आने वाला है उसकी बैठक करना है कारकानी की सलाम असवरा करते समाझ से वह चंदावी लगना पड़ता है घरगर जाके सभी को साथ में जोड़ना पड़ता है उस सबकार चलेंगे मेना करेंगे हमारे मुखतिरी और हमारों मैं तो माननी अनुमिस्राजी पूर मंती मत्बेद्व आसन हैं अद्यस्ता शांसत गवालियत विविवक नारान्स स्वेड़ी करेंगे बिशेस अतिति की रूप में विदायक पुरिदायक प्रिषि पाटक जी रहेंगे पूर विदायक स्री मोकेश चौहधी रहेंगे महेश मुद्गल जी बश्ट्रमा स्वेदी रहेंगे देवें शर्venजी कॉंग्रेस अध्यैच शहर वो भी रहेंगे भारतियंताफाडी ग्रामिन अध्यैच कोशाण शर्venजी पास्टत रहेंगे और राश्टी अंतर राश्टी राखमर महासवा राके शनातन के अध्यैच आधनी ट्रेडी सोनकी आजीमी पश्टत रहेंगे आज अपने ब्रामर सवा मुरार के अध्यच के नाते नरिस कठारे दे पूर अध्यच चो अभी तक थे उनका स्वागत सम्मान सौल्ट और माला के साथ किया है 2021 का महा संग्राम नगरिये निकाय को लेकर प्रत्याशी अजमाएंगे अपनी किस्मत किसकी होगी जीत किसकी होगी हार छेत्रिये जनता करेगी तै अगर आप भी बताना चाहते हैं अपने वाड का हाल तो हमसे इस नंबर पर संपर्क करें 9907824554